तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी स्टार्टर्स बनाने की रेसिपी। ये जो स्टार्टर्स है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साथ में ये बहुत हेल्दी है। तो अगर अभी तक आपने स्टार्टर्स को एक बार ट्राई नहीं किया है तो आपको एक बार तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्टार्टर्स है और साथ में ये जल्दी से बन के भी तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे babycorns और मशरूम का स्टार्टर्स बनाए हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैकेट लिया है babycorn का। तो आपको इस टाइप के पैकेट्स जो है मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे, ये इजीली किसी भी शॉप में मिल जाते हैं। तो हमने ये babycorn का एक पैकेट लिया है, साथ में एक पैकेट मशरूम का लिया है। दोनों को सबसे पहले हम वॉश करके एक प्लेट में रख लेंगे। इसके बाद में हमने यहाँ पर एक कढ़ाई के अंदर पानी को गर्म कर लिया है। साथ में हमने पानी के अंदर ऐड किया था थोड़ा सा नमक। सबसे पहले हम यहाँ पे babycorns को यहाँ पे बॉईल कर लेंगे। babycorns थोड़े से हार्ड होते हैं तो इसलिए हमें इसको बॉईल करने में छः से सात मिनट लगेंगे। और babycorns और मशरूम्स को हम अलग-अलग यहाँ पे बॉईल करेंगे, क्योंकि मशरूम बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है तो वो तीन से चार मिनट के अंदर वहाँ पे बॉईल हो जाती है। babycorn हमारे तैयार हो चुके हैं, बॉईल हो गए, तो हमने उसको एक अलग प्लेट में निकाल दिया। इसके बाद में हमने यहाँ पे मशरूम्स को यहाँ पे बॉईल करेंगे। मशरूम बहुत ही जल्दी बॉईल हो जाते हैं तो इसको बॉईल करने में सिर्फ तीन मिनट लगते हैं। मशरूम्स को यहाँ पर अब हम निकाल लेंगे अलग प्लेट के अंदर। इसके बाद में यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है जिसके अंदर हमने ऐड किया है एक टेबलस्पून बटर और साथ में एक टेबलस्पून हमने यहाँ पर ऐड किया है ऑलिव ऑयल। इसके बाद में अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे हमारे बॉइल्ड वाले babycorns और साथ में जो हमारे बॉइल्ड मशरूम्स हैं उनको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। यहाँ पर जो फ्लेम है उसको हम लो टू मीडियम फ्लेम ही रखेंगे और इसको हमें हल्का सा यहाँ पे गोल्डन ब्राउन करना है। तो ये गोल्डन ब्राउन बहुत ही जल्दी हो जाते हैं। यहाँ पर जब हमारे मशरूम है इसको हमें हल्का सा सौते करना है, तो इसको करने में कम से कम पाँच से छः मिनट लगते हैं। तो अब आप देख सकते हैं इसका जो हल्का हल्का कलर है वो चेंज होता जा रहा है। यहाँ पे babycorn भी गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गए हैं और साथ में मशरूम भी हमारे रेडी है। बाद में जो फ्लेम है उसको हम कर देंगे बिल्कुल लो और इसको हम अलग साइड से यहाँ पे पलट लेंगे और उस वहाँ से भी हम इसको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ये आपका प्रोसेस है इसको करने में सिर्फ तीन से चार मिनट लगते हैं। इसके बाद में हमने यहाँ पर ऐड किया है नमक स्वाद अनुसार, साथ में हमने डाला है यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च। इसके बाद में थोड़ा सा ऐड करेंगे चाट मसाला और थोड़ा सा हमने यहाँ पर ऐड किया है पेरी पेरी मसाला। इसके बाद में सभी को अच्छे से इसके अंदर यहाँ पे कोट कर देंगे। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो चम्मच मलाई। तो हमारे घर में जो फुल फैट मिल्क आता है उसी से हमने इसको मलाई को स्टोर किया है और इसके बाद में जो दो चम्मच मलाई है हमने यहाँ पे डाल दी। इसके बाद में आप देख सकते हैं बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब हम इसको निकाल लेंगे अलग प्लेट के अंदर। तो ये जो आपके स्टार्टर्स है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, साथ में इसको बनाना तो और भी ज़्यादा आसान है।
यहाँ पे जो हमारे babycorn और Mushroom Starters है, ये आपके 20 मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाते हैं और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। यहाँ पर आप babycorn और मशरूम का टेक्सचर देख सकते हैं, कितना क्रीमी है और साथ में इसके अंदर जो मसाले हैं ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसके बाद में अब यहाँ पर हम इनको ट्राई करते हैं। सबसे पहले हमने मशरूम को ट्राई किया है। मशरूम खाने में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी बनी थी। यहाँ पे हमने babycorn को ट्राई किया है। babycorn भी बहुत ही टेस्टी लग रहे थे। तो आप देख सकते हैं कितने मसालेदार और यहाँ पे क्रीमी हमारे जो स्टार्टर्स है ये बन के तैयार हुए हैं। यहाँ पे हमने इसको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व किया है। इसके साथ में आप अनियन भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अगर अभी तक आपने स्टार्टर्स की रेसिपी को नहीं ट्राई किया है तो एक बार ट्राई करना तो बनता है। babycorn और मशरूम के स्टार्टर्स आपको कैसी लगी वो आप मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में आप स्टार्टर्स की रेसिपी को शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में। और अगर अभी तक आप मेरे साथ नहीं जुड़े हैं इंस्टाग्राम पे तो आप इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।